हेलो गाईज आरद है अर्द है अल्लाइन अस्टेडी पांड आपको स्वागत है आज हम करने वाले हैं बहुत इंपोर्टेंट पार्ट है सील्ज का अलजब्रा का और यह अइडेंटिटी जो कि आप एट्थ में सेवंथ में पढ़ना है स्टार्ट कर दे तो धीर धीर है ठी x plus y whole square is equal to x square plus 2xy plus y square ठीक है कैसे आता है देखो सीधी सी बात है वो ही बाली बात होती है हम आइडेंटिटी के लिए नहीं बने है इडेंटिटी हमारे लिए बनी हुई है सिंपल चीज क्या है कि हमें रटना नहीं है आइडेंटिटी को हमें समझ में आना चाहिए कि नेचर क है इसका ठीक है मैं आपको याद करना भी सिखाऊंगा आता है वो भी कैसे आता है वो बताऊंगा एक्जाम में अगर आगया इनकेस तो कैसे अपलाई करना है और इनकेस आपको आइडेंटिटी बिल्कुल यूज नहीं करना है आपको याद नहीं आ रही है तो बिना इडे है two, इसका मतलब जितने भी दोनो term है, इनको power कितनी मिलनी चीट हूँ, आप ऐसे समझ सकते हो, कि total मिला के दो लोग है, ठीक है two person है, इन two person को two divide करना है आप दो लोग बैठे हुए हो, दो friend हो, x and y, खाने की चीज़ दो है, कैसे कैसे possible combination है, क्या हो सकता है, कि पहले वाला है, दोनो दोनो खा जाए वो, यानि कि हो सकता है कि पहले वाला जो है, वो दोनो लेके चला जाए, two apple है, two person है, आप two friends हो, पहले वाला friend, यानि आप हो सकता है, दोनो apple खा लो, एक case हो सकता है, second case के आउ सकता है इसका कि आपको न मिले आपके friend ने दोनों उठा के खाली है ऐसा भी हो सकता है और third case के है दोनों को one one मिले इसके लाव को case बनता है नहीं बनता है ना तो हो या कम यह two है apple आपके पास में total तो पहले यह आप और यह आपका friend है तो आपने दोनों खाली है यानि आपको power मिल रही है two ठीक है इसने दोनों खाली है यह वाला time हो गया ठीक है दोनों को one one मिला देखो जो x multiply wise का मतलब कि x की power भी one है और y की power भी क्या है one यानि कि two को हमने one one करके divide कर दिया तो यह simple divide का तरीका है कि first वाले को power two मिली second वाले को power two मिली दोनों को power one one मिली और याद रखना जब power two होती है तो coefficient क्या आता है जो coefficient यह आ रही होता है two जो power है वो ही coefficient होता है ठीक है यह actual में है 11th class में आपका याद करना है तरीका इस तरह से बंती है 11th class में जो ची जाने वाली उसका use करगा आप ऐसा भी निकाल सकते है अगर मैं आपको दे दूँ कि x plus y की power 10 बताओ तो आप उससे भी निकाल सकते है कुछ ऐसा ही होगा x की power 10 ठीक है फिर y की power 10 होगी फिर हो सकता है कि first वाला 9 ले जाए second वाला 1 ले जाए first वाला 8 ले, second वाला 2 ले first वाला 7 ले, second वाला 3 ले वो बाद की बात है ठीक है तो आप समझ गे सीच को 2 को कैसे डिवैड करना है ये होगे इसको याद करना दूसरा इसका मतलब क्या है actual में कि two terms हैं इसका मतलब ये है कि आपके पास में two terms होंगी वो कैसी भी हो, positive, negative, doesn't matter sign के साथ उठाने सीख लो आपको प्रोब्लम नहीं आएगी और एक second term होगी और दोनों का होगा whole square तो पहले first वाले को power 2 दे दो first वाले को मैंने power 2 दे दी ठीक है? second वाले को power 2 दे दो second वाले को power 2 दे दी इन order से कोई फरक नहीं पड़ता आप 2xy को बाद में लेखो पहले लेखो कोई फरक नहीं पड़ने वाला और उसके बद क्या हो सकता है? coefficient रहेगा 2 और first वाले की power भी 1 और second वाले की power भी 1 ये हो गया अगर आपको ये याद है तो मैं बतायता हूँ आपको क्योंकि एक identity होती है वो क्या होती है? वो होती है x minus y whole square is equal to x square minus 2xy plus y square ठीक है? कुछ लोग confuse हो जाते हैं कि ये वाला minus वाले में कैसे करें और plus वाले के अंदर कैसे करें अभी आपको सारा confusion clear हो जाएगा हाँ जी अभी आपको सारा confusion clear हो जाएगा कि actual में ये होता कैसे है सब clear हो जाएगा ठीक है? तिसरे थोड़ा time लगा लगा लास के अंदर समझने में लेकिन आज आपने समझ लिया ना आपको कभी problem नहीं आने वाली है ठीक है? तो आपको लग रहा होओ ये अलग से याद करना होता इसको अलग से याद नहीं करना है ये कुछ ही नहीं देखा जाए तो कैसे? अब आपको कहोँ करें मैं इन आपको ये बताया है न जड़ा इसका use करो ठीक है? तो ये identity थी अब मैं इसको question मान रहा हूँ अपने लिए कि अगर मेरे पास में question ऐसा आए कि expand हाँ जी उससे पहले एक चीज बतायता हूँ इसको बोलते है expanded form जो इस side में लिखा हुआ है मैंने दो आपने expand कर दिया यह bracket में चुपचा बैठा हुआ था चुपके बैठा हुआ था आपने इसको expand कर दिया तो इसको बोलते है expanded form क्या बोलते है expanded form और इसको बोलते है factor वाली form है यह factor form factor form चलो यहां नहीं दिख रहा होगा इसको बोलते factor form अब आपको इसका क्या मतलब है इसका मतलब ये है जब question आएगा जब समझा दूँगा कि अगर question में ऐसा दे रखा हो तो आपको फैला आना है और जब चीजों को फैला रखा हो तो आपको submit ना है simple चीजे ठीक है वो बादे मताओंगा अभी आप सोचो आपको एक question आता है simple सा ये identity तो आपको clear है ठीक है इसमें कोई problem नहीं minus वाले ही problem आते उसको भी solve करते है आपको लिखा expand x minus y square आपको ये expand करने को आगया और मैं इसको जानता भी नहीं हूँ मैं नहीं जानता कि ये क्या है I don't know ठीक है मुझे नहीं पता क्या है wrong नहीं है ये मैं जानता नहीं हूँ कौन है मुझे दिखता भी नहीं है क्या चीज है मैं नहीं जानता है कोई problem नहीं बस मुझे एक identity पता है कि two terms होंगी दोनो addition में होंगी और एक square होगा तो कैसे करना है minus y all square इसको ऐसे लिख सकते हैं देखो x तो x है plus ये minus y देखो plus और minus मिलके तो बनना तो minus ही है तो बनेगा तो वो ही बस इसको लिखने का different तरीका हो गया अब आप मुझे बताइए एक बार क्या मैं इसको x को first term and minus y को second term मान सकता हूँ मान सकते हैं बिलकुल सही है ऐसा कैसा दिख रहा है कि एक term है बिलकुल है x एक second term में minus y term negative positive चलेगी कोई problem नहीं आ रहा है और बीच में sign क्या लग रहा है प्लस लग रहा है ठीके तो यहाँ पर आप मान सकते हैं कि हमारी जो first term है वो है x और जो second term है वो है minus y ठीके तो expand कैसे होता है ज़रा याद करो first term जो भी थी उसका square करना है तो first term जो भी है first term जो भी है उसका square करना में एक format बना रहा हूँ घर में आपको देखा रहा हूँ मम्मी को idli बनाते हैं देखा है न idli का एक सांचा होता है ही कर रहा हूँ कि इस तरीके से अगर कुछ हो तो क्या होता है एक term होगी उसका square होगा फिर two होगा और इस तरीके से आएगा ठीक है और उसके बाद में एक term होगी second उसका होगा square idli का सांचा ready उठा के डालना है first term का square first की जगे डालना है x यह भी लिखने के requirement आप mentally कर सकते हैं उसके बाद two into first first x into second second है minus y and second है minus y ठीक है देखो ज़रा इसको यह होगा x का square positive positive negative होता है negative positive positive negative क्या होता है negative होता है two multiply x multiply y two multiply x multiply y हो गया and minus का square क्या होता है minus का square होता है plus अभी बहुत अच्छा logic बताने वाला आपके concept clear हो जाएगा कि plus minus वाली गड़बड आज के बद कभी नहीं करोगे तो minus का square plus तो यह हो गया plus y square अब मुझे बताओ इसमें और इसमें को difference है इसका मतलब आज से आप लोग minus वाली identity याद नहीं करोगे क्या याद नहीं करोगे minus वाली identity को याद करना ही नहीं हमे समझ रहे हो क्योंकि हमें पता है कि हमें एक identity पता होनी चीए क्या कि two terms होंगी और वो addition में होगे उनका square करना है कैसे करना एक पर first को two दे दिया एक पर second को two दे दिया एक पर two coefficient लाग दोनों को one one दे दिया जिसे apple divide करना हो ठीक है तो देखो यहाँ पर first वाला two ले गया एक possible case second possible case third possible case यह है कोई nine साफी नहीं होगे clear है इस तरीके दे आप कर सकते हो ठीक है इसको note करो तो हमने एक identity सीखी यह वाली clear ऐसे cube में भी two identity होती x minus y का whole cube और x plus y का whole cube मैं आपको एक single बताऊंगा first term plus second term का whole cube plus minus दोनों हो जाएंगी उस साराम से ठीक है एक बार इसको note कर लो आज brightness सही लग रही आपको board के उपर ठीक है तो धीरे धीरे बैटा मैं भी improve कर रहा हूँ आपको अच्छी brightness वाला बढ़िया मिलेंगे अपसे lecture ठीक है ना हाँ जी तो इसको note कर लिए आपने अब ज़रे इसको समझते हैं कि इसकी application क्या है कैसे use किया जाता है एक पर अच्छे से इसको समझ लेते हैं उसके बाद फिर मैं आपके examples पर आऊँगा फिर हम example करेंगे बुक के राइट हाँ जी चलो यह हमारा लिखा हुआ है इसको use कैसे करेंगे ज़रे इसको use देखो मैं आपके book से example उठा लेता हूँ चलो वो भी अच्छी बात है बुक के example भी cover हो जाएंगे ये भी हो जाएगा तो एक मिन्ट वेट कीजिए हाँ जी ये example आपके example number 16 का first part ठीक है देखते हैं कैसे use करना उसमें लिखा हुआ है कि expand this using suitable identity अब आपको देखके लग रहा होगा देखो सारी चीज़े बता रहा हूँ आराम से ठीक है रिलेक्स होगे सुनना पूरा सा पहले हो इसको करने के अलग-लग method है पहला method आप इसको लिख सकते हो कि x power x plus 3 की power 2 क्यों हमें पता है अगर कोई भी चीज 2 time multiply हो सब्सक्राइब मैं लिख रहा हूँ 5 multiply 5 तो you can write 5 power 2 तो यहां पे भी x plus 3 multiply x plus 3 था x plus 3 power 2 हो गया अब यह कुछ ऐसा नहीं हो गया first term plus second term का square हो गया तो कैसे करेंगे तो simple बात है आप इसको लिखोगे इसको लिखना है हर बार identity को जरूर लिखना हर question में habit बना लो कि whatever identity whatever formula you are using write that सीधी सी बात है यार आप इसको use कर रहे हो बेचारे को तो इसको credit नहीं देंगे एक credit बनता है न थोड़ा सा जैसे movie बगर हम नहीं होता है कि कि किसी ने role किया है फर्स टर्म तो है x और second हमें 3 तो simple सा हो जाएगा फर्स टर्म का square प्लस second term का square मैं बार बार चेंज करकर के लिखोंगा यह वाले चीज कभी मैं 2 वाले को बीच में लिखोंगा कभी इसको बीच में लिखोंगा ठीक है ना ताकि आपको confusion नहीं हो कुछ बोचों को क्या रट जाते हैं वो क्या करते है फर्स टर्म का square प्लस second का square प्लस second का square प्लस second का square plus 2 multiply first term into second term idli ready है साचा पूरा पूरा गोल डालो भाई यह है first यह है second ये है first, ये है second ready है, x का square is x square 3 का square is 9 2 multiply x multiply 3, 3, 2, just 6 x एक order याद कर लेना, आपको mistake नहीं होंगी order है, सबसे पहले हम लोग solve करते हैं, sign याद रखना, सबसे पहले solve करना है sign sign का काम होना चीए उसके बाद constant जो भी constant नमबर है and third value is variable थर्ड बाद में variable पर काम करना है ये order याद रखना है, ठीक है इसमें sign के बारे में क्यों बात नहीं की क्योंकि सारे positive, हमें sign के problem मुझे minus होती, हाँ मैं एक बात बताना भूल गया कुछ बच्चों को problem होती, सर माइनस, माइनस प्लस माइनस वाला क्या confusion है ओके, देखो एक चीज़ याद रखना total मिलागे 4 possible combination बनेंगे वो क्या बनेंगे, ये आपने note कर लिया ठीक है, आप इसको x square plus 6x plus 9 लिख सकते है, standard form बन जाएगी इसको लिख लो, अब एक बहुत अची चीज़ बताने वाला हूँ वो ज़रा ध्यान से सुनना अच्छे से, ठीक है प्लस माइनस माइनस प्लस का जंजट खतम करते हैं आज 9th class में आ गए हो यार, आप तो तनी होना चीज़ ने problem ये वाली, ठीक है टोटल मिला के 4 possible case बनते हैं, वो क्या बनते हैं कि प्लस हो या प्लस माइनस हो या माइनस प्लस हो या माइनस माइनस हो तो remember one thing, plus sign से तो हमें कोई problem ही नहीं है plus sign से तो हमें कोई problem ही नहीं है problem होने लगती जब minus आता है कुछ लोगों की पता एक habit बताता हूँ maths में problem कहां थी है decimal देखके problem आना start under root देखके problem आना start rational number देखके problem आना start minus sign देखके problem आना start ठीक है तो आज एक चीज़ को खतम करते हैं धिर धिर सारी चीज़ खतम करतेंगे याद रखना plus sign है तो हमें कोई problem नहीं है रहने तो छोड़ो तो plus plus तो plus ही रहेगा हमें कोई problem नहीं है minus आया okay minus आया two minus आप सोचो इस चीज़ को ज़रा ध्यान देना ये है मेरा minus sign minus sign ऐसा ही दिखता है ना minus sign एक single ओके ये है मेरा minus sign अकेला minus अगर पड़ा हुआ है इसके साथ में plus लगा हुआ है मालो इसके साथ में plus लगा हुआ है उली से थमाजने इसको plus लगा हुआ है plus को तो देखो ही मत plus हो हमारे कोई problem नहीं create नहीं करता है जो problem create नहीं करता हम उसको देखते भी नहीं है ये हमारी habit है ठीक है हमारी नजर कहा जा जो problem great करता है तो plus चाएं कितने भी हो हमें तो minus पे focus करना है किस पे focus करना है minus पे एक single minus पड़ा हुआ है तो minus रहेगा ठीक है उसके साथ में कितने भी plus लग रहे हो वो क्या रहेगा minus जाओ 10 plus sign लग रहे हो प्लस यानि जैसे आपको two minus sign मिलेंगे वो क्या बन जाएगा plus बन जाएगा clear है और अगर single minus है तो minus रहेगा तो हो गया काम हमारा खतम आप देखो आपको सारे possible cases बताता हूं suppose इसका बताना final answer कि मान लीजिए मेरे पास में minus वाली कोई term है minus one multiply minus two multiply minus three multiply minus four okay मेरे को ये two minus दिखे ये two minus के अदर attraction लगेगा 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 ये दोनों minus मिलके क्या बन गए एक ऐसा चिपक गए एक दूसरे के उपर plus काम खतम फिर two minus मिले इन दोनों minus के बीच में attraction लगेगा लगा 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 ये भी क्या बन गया plus काम खतम ठीक है तो ये चीज तो answer कैसा आएगा final answer क्याएगा positive और बाद में four three two one को multiply कर लेना right और example लेते हैं इसको समझने के लिए मान लीजिए ऐसा है अब मैं सिरफ number ने लिख रहा हूँ आप ये समझो कि sign वाली कोई चीजे पड़ी हुई है ठीक है minus one minus two minus three कुछ भी हो सकता है इन दोनों minus को देखो जरा two minus sign ये एक दूसरे के पास में आने के कोशिस करेंगे करते करते चिपक गए right तो plus अकेला minus बचाना तो final answer कैसा होगा minus ह क्योंकि इसको कोई मिला ही ने plus बनाने के लिए समझ रहे हो आई हो आप आपको problem नहीं आए कि plus minus sign से related ठीक है और हमें पता है square और cube square cube में समझ लेना यहां भी problem आप लोग को आती है वो क्या है हमें पता है कि minus का square करना है मानलो minus two का square करना है मैंने का सबसे पहले sign होल होता है क्या सोल होता है sign यह minuses की power 2 इसका मतलब minus और minus भाई minus two multiply minus two करोगे न तो मैं सरफ sign की बात कर रहा हूँ minus two times आ गया minus किदने time आ गया two time आ गया हमें पता है कि two minus में लोगो तो खेल कर लेंगे भाई क्या बन जाएगा वो plus बन जाएगा तो काम खतम इसका यह हो गया positive sign का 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 2 का square 4 होता है समझ रहे हो अगर cube की बात आ जाए मान लीजिए कि minus 7 का cube आ गया तो हमें पता है cube में 3 है minus और हमें पता 2 मिलके बना लेते हैं काम अपना मस्ती से खेलने लग जाते हैं 2 होते हैं जो तो जैसे 3 के अंदर 2 तो जो starting के 2 होंगे वो क्या करेंगे खेल कर लेंगे अपने अरम से और बचेगा 1 यानि यह कुछ ऐसा ही है कि minus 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 यह 2 minus मिलके क्या बन जाएगा plus अकेला minus बचेगा तो इसका result क्या आएगा minus और 7 का cube क्या होता है 343 कलियर है तो आप से plus minus sign की गड़पड मत करना अब मैं आपको next question कराता हूं उसके बाद में कि कैसे किया लेगा राइट हाजी अभी identity सीखी तुसको से समझ लेते हैं उसके बाद में मान लीजिए आपके पास question आ गया book में नहीं है मैं बना रहा हूं इसको 2x minus 3y का square तो हमें तो वही चीज़े two terms होनी चाहिए और square अलगा होना ची तो अपने पास वह identity आईगी first term plus second term का whole square ठीक है तो क्या मैं इसको ऐसे लिख सकता हूँ अपनी मर्जी से कि 2x plus of minus 3y अभी भी वही बात है देखो plus और minus मिलके single minus minus रहेगा और 2x minus 3y लिखा हो बसे इसको modify कर दिया अब आप मुझे बताइए क्या ये first term नहीं हो गई क्या ये second term नहीं हो गई हो गई तो क्या होगा अपना ये वाला खाम अपना इडली का साचा ready है भाई first term का square लाओ ठीक है उसके बाद में 2 multiply first term लाओ देखो मैंने का तो मैं change करता रहूंगा order इनका plus second term का square लाओ तो first मतलब 2x first मतलब या first और second आता है आपको पता है ठीक है first मतलब 2x second मतलब minus 3y और second मतलब minus 3y अब ध्यान देना 2 का भी square होगा x का भी square होगा 2 square is 4 x square is x square positive positive single negative minus बना मैंने क्या पता है था सबसे पहले sign तो हमने सबसे पहले sign का का काम solve कर लिए है अब किस पर focus करना है constant पर constant है 2 2 3 अब minus 3 मतलब ना हम minus 3 यह बस minus वाला काम कर चुके है ठीक है अगर आपने order follow किया यह वाला तो आपको बार बार नहीं सोचना पड़ेगा negative यह positive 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 negative negative sign का का काम खतम second option पर क्या आता है अपना यह constant 2 2 4 3 12 और फिर variable x and y means xy फिर sign का काम करेंगे minus minus का square means minus 2 times 2 minus मिलके क्या बन जाता है plus बन जाता है plus constant 3 3 का square क्या होता है 9 variable y y का square क्या होगा y square बताओ क्या minus वाले identity कहीं पर requirement होई minus वाले question में भी को requirement नहीं है ठीक है तब से आप minus वाले question को भी plus वाले identity लगा करो minus अपने आप आएगा दोड़ दोड़ के आएगा ठीक है और आप चाहूते ही समझ सकते हैं आपको अगर direct करना है न इतना लंबा चोड़ा लगा आपको नहीं समझ में आ रहा है नहीं समझ में आ गया होगा आसी बात नहीं मतलब आपको लगता है कि मैं directly कैसे करूं इसको quickly कैसे करना है कि minus कहा है आप खुद बताओ minus कहा है y के साथ में minus कहा है y वाली term में minus लगा हुआ है इसका मतलब minus का effect कौन देगा y देगा ठीक है y कहां कहा है और हमें पता है minus का effect कब आता है जब power 1 हो single time minus हो तो minus रहता है two time minus हो तो plus बन जाता है three time minus हो minus रहता है तो देखो y आया यहां पे कितनी बार सिंगल y है तो minus का effect दे दिया दे चुका है यहां square बना और हमें पता है minus का square प्लस होता है तो यहां पे कोई impact नहीं आएगा इसका ठीक है और question होगे और clear होता चला जाएगा इसको note कर लीजे एक बार फिर आगे बताता हूँ मैं हाँ जी अब एक बार identity complete कर लेते हैं फिर example और लेकिया होँगा तो next identity है आपकी जो दी हुई है बुक में वो है x square minus y square ठीक है इसको लिखा हुआ है x plus y multiply x minus y मैं already आपको बता चुका हूँ यह इस form को बोलते हैं अपना आप इसको कर रहे हो expand करते जा रहे हो ठीक है तो expanded form गया विदर ध्यान देना ज़र अच्छे से मैं इसका RHS अगर उठा लूँ आपका उसर यह equal क्यों है ज़रा इस पर focus करो RHS इसको क्या बोलते हैं right hand side इसको बोलते हैं left hand side इस पर focus करना तो यह x है इन दोनों से multiply होगा इसका मतलब यह होगा x multiply में इन दोनों से x minus y फिर plus y ज constant तो है नहीं वेरेबल पर x multiply y is xy फिर y multiply x positive positive is positive y multiply x simple सा rule algebra का जो English alphabet का order होता है na a b c d आपको इसी order में follow करो तो easy होता है कैसे अब y multiply x को y x मतलिखो आप xy लिख दो कोई फरक नहीं पड़ेगा वे 2 multiply 3 या 3 multiply 2 यहीं की बात होती है न इसको भी y x को मैं क्या लिख रहा हूं xy और फिर positive negative negative and y multiply y is y square खीक है अब देखो यह plus xy minus xy cancel हो गया पर यह value क्यों नहीं कलके एगी x square minus y square तो यहाँ पर मैंने RHS से start किया था right hand side से और यह value देखो LHS का equal आगई तो रटना किसी चीज को नहीं है अब इस identity को simple way मैं बताता हूं होगा क्या कि आपके पास में two terms होंग एक first term होगी उसका भी square होगा एक second term होगी उसका भी क्या होगा square होगा तो आपको करना क्या है एक बार तो दोनों को add कर दो और एक बार दोनों को subtract कर दो right तो एक बार तो दोनों को add करना है and then subtract तो first में से second को एक बार add किया आपने और first में से second को subtract करती है यह simple identity है इस form में य आने वाली आपको समझ रहे हो फिर x y a b ठीक है p q किसी भी फॉर्म में आजए हमें तो पता है कि two terms है square होंगा first square minus second square equal to एक बार दोनों को add किया multiply एक बार दोनों को subtract कर दिया ठीक है इस identity को समझो फिर next बताता हूं फिर इंस related examples ठीक है इसको note कर लो एक बार पोज करो वीडियो को और not कर लिया करो राइट हाँ जी एक identity कुछ नहीं है बता हूँ एक बात हूँ आपको यह identity के नाम पर आपको ने फालतु में बनाते है identity कुछ है नहीं आप solve करो अपने आप बन के आने वाला है जैसे इसने फौर्थ identity दी हुई है कि अगर ऐसा हो x plus a multiply x plus b उल्लू बना रहे और कुछ नहीं बना रहे है ठीक है इसके बारे में लिखा हुआ है कि आप इसको ऐसे लिखो x square plus a plus b multiply x plus a b अरे यार क्यों बच्चों को डरा रहे इतनी identity देखे आप देखना हम आपको बहुत कम से कम चीज़े रटवाऊंगा रटवाने चीज़े बहुत कम होंगी rarely कोई होगी वागे सब समझाऊंगा ज़रा इस पर LHS पर focus करना है यार तो LHS है आपका x plus a और x plus b ओके distribution property लगाने सीखिए आपने 7th class में तो ये x जो है वो इन दोनों से multiply होगा होगा कि नहीं होगा होगा तो x जो है वो इन दोनों से multiply होगा x plus b से और फिर plus का a है वो भी इन दोनों से multiply होगा तो plus a multiply by both numbers अब ये x इससे भी होगा और इससे भी हो होगा तो x multiply x is x square x multiply b plus तो है ये भी positive a भी positive है यहाँ भी positive ही था लेकिन first term के आगे positive sign नहीं लगाते है ठीक है x multiply b is bx मैंने बोला था x b मतले लिखना क्या लिखो bx English alphabetical order को follow करो तो पहले b का number आता है और फिर x का number आता है फिर ये positive है ये भी positive a multiply x is ax फिर positive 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 a multiply b is ab right क्या हो रहा है ये x square हो गया इन दोनों में से x common ले सकते हैं बिलकुल ले सकते हैं तो आपने इन दोनों में से x common लिया तो देखो यहाँ भी बच गया और यहाँ बच गया a और plus का a b आप मुझे बताईए इसमें और इसमें को difference है तो रटना नहीं है ये mentally करोगे आपको लग रहा हो इतना लंबा कोन करें कि इतना लंबा थोड़ ना करते हैं यह तो 7th 8th के बच्चे करते हैं इतना पूरा लिख लिख के आप तो direct करोगे कैसे इसको इसको इपर note क कैसे लिखा हुए मैंने भी बनाया था directly कैसे ज़रा याद करो x multiply x होगा तो x square आएगा x multiply b होगा तो bx होगा याद रखा mind में a multiply x होगा तो ax होगा bx और ax में x common होगा तो मैंने x common ले लिया एक बर बचा b और एक बर बचा a और फिर A multiply B होगा तो A B होगा बताइए कोई ये identity रेटनी पड़ी इसको हमने तो बना लिया distribution property यूज करके ठीक है तो इस way में आपको करना है अब मैं आपको इस related example बताता हूँ इसको note कर लिजेवर फटा फट से हाँ जी तो example number 16 गा second part है X minus 3 multiply X plus 5 ठीक है देखो direct करके बता हूँ आपको mentally सोचने इसको कि X जब X से multiply होगा तो X square आएगा ठीक है जब X plus 5 से multiply देखो plus X और plus 5 तो plus का 5X आएगा फिर minus 3 जब X से होगा तो minus का 3X आएगा और जब minus 3 plus 5 से होगा तो negative positive negative वो ही 3 multiply 515 आएगा and then combine these two terms it is X square 5X minus 3X is 2X and minus 15 बताइए हो गया हुआ की नहीं हुआ यानि simple distribution property लगा आप कर सका लगी इसने बोला है आपको identity लगाओ तो लगा दो कोई problem नहीं तो identity लगा करते हैं तो यह आपका होगा method 1 कोई identity नहीं directly distribution property 7th class का बच्चा भी कर सकता है ठीक है method 2 से करते हैं identity लगाएंगे X minus 3 है और X plus 3 है ठीक है तो अपना क्या हो गया we know that कि अगर X plus A और X plus B हो यहाँ पर A और B negative positive कुछ भी हो सकता है वई क्योंकि आप minus sin उसे डरना नहीं अपन को ठीक है यह अपना simple सी चीज क्या निकल क्या रही है X के साथ में एक term होगी इसको मैं अब general बना दूँ देखो X के साथ में कोई एक term होगी कैसी भी होगी positive negative कोई फरक नहीं पड़ता X के साथ में दूसरी term होगी positive negative doesn't matter तो क्या करना है X square होगा X multiply second term प्लस first multiply X यानि कि X के साथ में देखो यहां भी आप देख सकते हो क्या बनी थी identity यह बनी थी X square plus A plus B multiply X plus A B उसका use करें तो X square plus first term plus second term into X plus first term multiply second term ठीक है यानि एक बर क्या करना X square हो गया X के साथ में एक बर second term X के साथ में एक बर first term X common आ गया and then first term multiply second term यह वाले चीज़ हो गई तो क्या करना है तो इसका use कर लिया अब मैं आपको ताथा इसको उपर वाले पार्ट को erase कर रहा हूं मैं इसको note कर लिज़ एक बर method one को पर चीज़ों को समझने है बैटा algebra सबसे simple subject है पता है आपको तो क्या होगा X square हुआ दोनों term जो भी है extra X के अलाव उनको क्या करना है आपको add करना है add करना है क्या करना है add करना है तो minus 3 और 5 को add करना है तो minus 3 और plus 5 कर दिया हो गया उसके क्या लगाना है X हाएगा X तो ही भी common और उसके बाद में दोनों term को क्या करना है आपको multiply करना है दोनों term क्या करना है multiply करना है यानि minus 3 और 5 को multiply करना है that means x square 5 minus 3 is 2x sign of bigger number होता है and 5 3 is 15 minus का बताओ वो ही आया है के नहीं आया x square plus 2x minus 15 हाँ जी तो इस वीडियो में इतना ही है next example and next identity से लेटे पूरा explanation next वीडियो में लेक्या हुआ ठीक है टाटा बाए बाए टेक केया